आज की वीडियो में झारखंड कर्मचारी चयन आयोग द्वारा निकाली गई भर्ती के बारे में बताने वाला हूं। झारखंड इंटरमीडिएट स्तर के अंतर्गत भर्ती निकाली गई है। यदि आप इंटरमीडिएट किए हैं, झारखंड में रहते हैं या किसी अन्य स्टेट में, आसानी से इस फॉर्म को भर सकते हैं। इस फॉर्म को भरने के लिए आपके पास इंटरमीडिएट और कंप्यूटर का ज्ञान, कंप्यूटर का सर्टिफिकेट, टाइपिंग होना चाहिए। इस अधिसूचना को डाउनलोड करने के लिए और ऑफिशियल लिंक पर जाने के लिए आपको आना होगा website Hindi डॉट कॉम पर। इस पोस्ट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, जहां से क्लिक करके आप रीड आउट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि झारखंड इंटरमीडिएट स्तर पर नौकरी के लिए आवेदन कैसे करें। यहाँ पर देखिए, इस पोस्ट को ओपन कर लेना है। पोस्ट को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको बताया गया है कि कैसे फॉर्म को भरना है। आयु सीमा और एलिजिबिलिटी बताई गई है। नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर इंपॉर्टेंट डेट मिल जाता है। ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि यहाँ पर 20 अक्टूबर 2023 है। ऑल गवर्नमेंट जॉब का नोटिफिकेशन और जानना चाहते हैं कौन कौन सा जॉब आई है तो क्लिक करके बटन पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने होशियार का वेबसाइट ओपन हो जाएगा और यहाँ पर दिखाई देगा। यहीं पर देखिए मिल जाएगा JSSC Inter Level रिक्वायरमेंट 2023 863, इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखिए आने के बाद में ये पोस्ट ओपन हो जाता है। यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर देखिए विज्ञापन संख्या दिया हुआ है, डेट दिया गया है, एज लिमिट है, एप्लीकेशन फीस है जो कि जनरल ओबीसी के लिए 100, अनस्टेट के लिए 100 रुपये है और यहाँ पर पेमेंट प्रोसेस बताया गया है। आवेदन करने के लिए यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन के सामने लिंक मिल जाता है, क्लिक here के बटन पर क्लिक करना है। आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाता है। यहाँ पर आपको इंस्ट्रक्शन को पढ़ लेना है। इसके बाद यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन दिया गया है, इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर फॉर्म खुल जाता है। रजिस्ट्रेशन करने के लिए एप्लीकेशन यहाँ पर है, payment, photo and signature complete अंत में हो जाता है। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। यहाँ पर बेसिक डिटेल्स मांगा जा रहा है। आपको candidate name, date of birth, mobile number, email ID, captcha यहाँ पर और अन्य डिटेल्स यहाँ पर टाइप करना है और सिलेक्ट करना है। इसके बाद स्टेप टू में एप्लीकेशन भरना है। यहाँ पर आपको डिटेल्स मांगा जाएगा आपसे संबंधित और आपके विलेज, इसके साथ साथ एड्रेस भी आपको सिलेक्ट करना होगा, पेमेंट करना है। इसके बाद हस्ताक्षर और फोटो अपलोड करना है और कंप्लीट हो जाएगा। अंत में आपको रिसिप्ट मिल जाएगा। यही प्रोसीजर है जहां से आप फॉर्म आसानी से भर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो संबंधित जानकारी मैं दे दिया हूं। यदि आप कुछ पूछना चाहते हैं, समझना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में बताएं। मिलते हैं नई वीडियो में। धन्यवाद।